ईश्वरीय प्रेम को समझें। एक ट्रेन ड्राइवर था। उसका घर रेलवे लाइन के पास था। जब वह अपने घर के पास से होकर ट्रेन से गुजर रहा था, उसका तीन वर्षीय पुत्र रोज दिन हाथ हिलाकर उसे बाय बाय करता था। एक दिन ट्रेन ड्राइवर ने अपने बेटे को नहीं देखा। वह सोच में पड़ गया कि आखिर वह गया कहाँ। जब उसने खिड़की से सिर बाहर निकलता तो उसका हलक मुंह में आ गया। उसका बेटा रेलवे लाइन में विपरीत दिशा में पापा पापा कहते चिल्ला आ रहा था। यह वही लाइन थी जिसमें उसका ट्रेन चल रहा था। उसने अपने बेटे को लाइन से हट जाने के लिए चिल्लाया, लेकिन तीन वर्षीय बालक भला क्या समझता। अब ट्रेन ड्राइवर के पास दो विकल्प थे, या तो ट्रेन को जोर से ब्रेक लगाएं या फिर ट्रेन को उसी गति से चलने दें। अचानक ब्रेक लगाने की स्थिति में ट्रेन के पलट जाने की संभावना थी। इससे कई यात्रियों की जान जा सकती थी। लेकिन अगर वह ब्रेक न लगाएं तो उसका तीन वर्षीय बेटा ट्रेन के नीचे आ जाएगा। स्थिति बहुत विकट थी। या तो वह अपने यात्रियों को बचाए या फिर अपने बेटे को। यात्रियों की जान बचाने के लिए उसने ट्रेन को उसी गति से जाने दिया, लेकिन उसका बेटा ट्रेन की चपेट में आ गया। हमारे ईश्वर की स्थिति इसी ट्रेन ड्राइवर के जैसा है। ईश्वर नहीं चाहते थे कि उनका इकलौता बेटा यीशु मसीह मर जाए, किंतु मनुष्य जाति को बचाने के लिए शायद और कोई उपाय नहीं था। अतः ईश्वर ने हम मनुष्यों को बचाने के लिए अपने इकलौते बेटे को बलिदान कर दिया। ईश्वर ने संसार से जब इतना प्यार किया कि अपने इकलौते बेटे को हमें बचाने के लिए भेज दिया। क्या हम मनुष्य इतना कृतज्ञ न बने कि उनके प्रेम को ना समझ सके?
हमें इस बात पर चिंतन करना चाहिए कि हम ईश्वर को अकथनीय प्रेम को पहचानें और अपने जीवन को ईश्वरीय राह की ओर मोड़ लें।